चैनल आलिया सिलाई कटिंग, आज हम धोती शलवार की कटिंग करेंगे, इसमें शलवार की लंबाई है, 42, आसन है, साड़े साथ, बॉटम है, साड़े 6, बेल्ट की लंबाई है, साड़े 9, चौड़ाई है, 21, और हमें ये कपड़ा है, हमार पास 2 मीटर, 10 हींच का कपड़ा सूट में से आए वाला है, और इसको हम ये 2 पार्ट पे लिए बास से, इसको 4 पार्ट पे फोल्ड कर देंगे, ये इस तरह समझते में, ट्राइंगल में हम इसको कपड़े को जमाएंगे, इस तरह, अब हमें इसको बॉटम सबसे पहले लेना है, बॉटम, अभी हमें ये व लाइन है, इस तरफ से हमें लंबा ही लेना है, और इस तरफ से हमको ये साड़े छे, और उसका मार्जिन आएगा, साड़े साथ, एक मार्जिन ठोड़के, साड़े साथ की इसको एक्तम सीधे में ले लेंगे, ये कोना ज्याद आएगा, अब इसके बाद से हमें बेल्ट के बाद, बेल्ट साड़े नू, 42 में से साड़े नू, हमें बेल्ट का माइनस करना है, 42 में से नाइन इज, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नू, फिर, साथ, 33, यहां से 33 लेकर, यहां तकार, यहां, यहां पर हम मार्क लगा देना, यहां हमने यह मार्क ले लिए, इसको सीधी में, हम इसको स्केल से ले लिए, यहां ता, और यहां से, यहां से हमें, तीन इज, के उपर एक मार्क लगाना है, यह कट आएगा, यहां पर, इतना कट हो जाएगा, यहां से, हमारा, इस तरीखे से, यह कटिंग होईगी, तो यह यहां पर हमारा, यहां कट हो जाएगा, इतना हम, तीन इज का, यहां से हमने, तीन इज की, कट कर लगाए, आब इसका हमें, आसन लेना है, आसन है, साड़ सात इंच का, साड़ सात इंच, पी हमें, आसन की मार्क लगाना है, और अंदर से, देड़ीच, यह एक इंच, जेतना आप में, लगता है, molecular block लेनगी, यह बोक्स बना के, यहां से भी, इस तरह, यह हमारा आसन, कि इस तरह हमारी दूति शलोर की कटिंग हो चुकीर यह मारा यहां काइतना हम यह कट कर देंगे चुकि हमारे यह सिर्फ दू मीटर रहा रहा दस ऐच कप्ड़ था इसलिए हमारे इसमें बेल्ट नहीं निकल रहा है तो हमको इसके बेल्ट के लिए हमें दुसरा कपड़ा चाहिए दुसरे कपड़े में हम इसका बेल्ट निकाल देंगे यासन हमें हमारा बॉटम की कटिंग करेंगे यहां से हमने साड़े छेलिए है एक मार्जिन है इसका और इसको हम थोड़ा सा नीचे से लेंगे इस तरह है यह मेरा बॉटम हो गया और यह दोनों साइट पैक है यह एक साइट को भी हम उपन कर देंगे इस तरह से हमारा दो पार्ट निकल गया देखिए खोले बास इस तरह लगी गया दूसरा कपड़ा मैंने लिए लिए हूं और इसकी बेल्ट की लंबाई हमने तो 42 में से 9 इंस माइनस कर रहे थे यहां पर 9 इंच की लंबाई बेल्ट की और चाड़ाई है 21 की तो यह दो पार्ट है तो 21 क्या दे साथ दस न ले जागे तो पार्ट निकल जाएंगा तो यह ओपन होके सामने का बेक का इसमें हमारा उपर इलास्टिक डालने के लिए इन्हें पर तयार हो जाएगा यह हमारा बेल्ट और यह नीचे की धोती शलवार हमने जहां से कट लगाया था यह वाला यहां पर एक सिलाई आएगी इस तरह यह गोल राउंड राउंड बनते जाएगा जितने हमें चाहिए उतने साइस के हम इसमें टक्स ले लेंगे इस तरह और यह सेंटर में आएगा इस तरह इस तरह यह साइड में इतनी और यह साइड में आपोजिट साइड में आएगी प्लेट इस तरह और यह वाला जो बीच में थे यह राउंड राउंड आएगा और यह वाला हमारा पैक हो जाएगा अंदर पलट जाएगा अब हम यह धोती शल्वर की स्टिचिंग करेंगे यह हमने यहां पे ती नीच पे जो कट लगाया था वहां पे हमें रॉंग साइड उल्टे सीदे का मार्क लगाना है एक पठ हटा के दोनों साइड एक दूसरे क इस अपोजिट में और यह बॉटम तरफ का भी हमें मार्क लगाएंगे यह इसे दोनों पार्ट अलग-अलग कर देंगे हम आए यह मार्क वाले साइड तरफ से हमें यह इस तरह शेप आएगा हमें फिर यह कैनिस हम इसके साथ फोल्ड करेंगे इसका हमने मार्जिन पहले हमने गिनने में इसको कपड़ा की लेंथ हमने जादी ले ली थी इसलिए हम इसको फोल्ड करेंगे इस तरह यह इतना कपड़ा हमें छोड़ना है और यह यहां पर एक कट लगाएंगे जहां तक हम इसको फोल्ड करना है यह फोल्ड इतना फोल्ड हो रहा फिर यह इसको हल्के से इसमें थोड़ी सी बारिक सी इसको इस तरह हमारी थोड़ी सी जोल आएगा वह नहीं दीखेंगा हमें कोर वाले साइट से हमें इसकी सिलाई लेंगे यहां पर एक छोटी सी प्लेट ले लेंगे हम एक pal computer वह बड़ी हूर हम इसमें यह बकरम डाला है बाद इसमें हमें नोक आती है नोक वाली भी हम रख सकते हैं उसके अंदर कैनिस डालने की जरूरत नहीं है कैनिस वाले बेल्ट की जरूरत नहीं है इसी तरह हमें दुसरे वाला साइड भी हमें बाटम हमें तयार कर लेना है इसी तरीखे से और फिर यह वाले साइड से हमें इस तरह कपड़ा जमाते हुए जाना है और यह जो रॉंग साइड आए वाली है हमारी इदर की इस तरह इसको इतना यहां से हमें एक टिटलिंगे पहले शेरूर सीधी यह देगे यहां पर माक लगाया थे यहां पर एक सिलाए लिए और इसी साइड में हमारा यह फोल्ड करे वाला यह अंदर जाने वाला साइड उल्टा और यह सीधा तो यह उल्टे साइड में हमें हमारी यह सिलाए लेंगे अब यह सिलाए लिए बाद से हमें प्लेट्स लेना है सबसे पहले हमें इस तरह लेके इस तरह एक इस तरह आएगी और यह इधर के साइड वाली भी इतनी ही चौड़ी हमें प्लेट लेंगे पहले शुरूए इधर के लेंगे यह वाली जो सिलाई है यह सिलाई के तरफ ही हमें फोल्ड करना है यह इतनी यह हम हमारे हिसाब से छोटे बड़े ले सकते हैं बाद में हमें इसका बेल्ट के उपर लगा के देखना है कि इतने लगरी प्लेट उसी हिसाब से हम यह प्लेट को खोल भी सकते हैं और ज्यादा हुआ तो हम इसे और एक प्लेट भी लेका हमारी इसके इसके हम प्लटा देगे यह रॉंग्साइड हो रहा और इसी जयाथ तरफ से इस तरह लेंगे आँ यह कपड़ा पलटा दिये लेकिन ही हमें ये सिलाई के तरफ इधर इधर वाली साइड में हमें सिलाई चाहिए इस तरह अभी वो साइड में हमने ऐसी प्लेट ली थी अभी ये साइड ले रहे हैं तो ये इधर पलती है ये रहे हैं ये ये मारा अब कर दोगाई गा इधर ले रहे हैं तूर वी रहे हैं अब यह हमारे दो बिल्ट के पार्ट है, तो एक पार्ट पे हमें यह सेंटर वाला है, इसका सेंटर यह है, पर कट लगा देंगे, और यह वाला सेंटर की सिलाई है, यह इस तरह, हमें कितना बाठ रहा देखेंगे, यह पूरी बढ़ जा रही हमारे, और इधर वाला, यह वाले साइट की, हमें एक छोटी सी और एक प्लेट लेना पड़ेगी, ठीक है, और एक छोटी सी हमें, एक वाली साइट हम खोल के, इसके पर और एक बड़ी साइट, यह यहाँ से हमने, एक प्लेट और एक ले ले, अब यह इसकी सिलाई ले ले लेंगे, हम बेल्ट को, इसके वपर जोड देंगे, इसी तरह, यह बीट के हमरे सेंटर आ रहा है, और यह बीट की सिलाई आ रही, वह बेल्ट के बीट में, इस तरह लेंगे, इस तरह हमें, दूसरा साइट भी हमें तयार कर देना है, इसके पर से प्रेज सिलाई लेंगे, इसी तरह हमें दूसरा साइट भी तयार करना है, यह हमारे धोती शलवार का एक पार्ड और यह एक पार्ड इसको हमने बीट लगा दिया है, इस तरह बढ़ गए हैं, अब हमको इसके उपर डालके इसको जैंट करेंगे, यह सीधा पार्ड एक और यह इसके उपर यह उल्टा पार्ड यह दोनों यह सिलाई सीधी, सीधी के उपर यह सीधी इस तरह रखना है, और अब हमें इसका, यह यह यहां तक सीना है, और फिर इतना ओपन रखके यह यहां सीधी लेंगे, यह इतना बीच का ओपन रहोगी, इस तरह ठापिए, यहां से एक सीधी लेंगे, इसको इसमें हमारे आसन तक हमसे ले ले लेंगे, आपको डबल सिलाई चाहिए, तो इसको डबल सिलाई भी आप मार सकते हैं, यहां से एक कट लगा दीती हूं, यहां से डबल सिलाई भी दीती है, अब इसको ओपन करके, यह इसको पैक करना है, इसके अंदर से हमें आलास्टी की डाल सकते हैं, यहां पर एक अंदर सुई रखके, इसका बॉक्स बाक्स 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 बाक्स, बनाएंगे, यह हो गया, यह बैक साइड वाला भी हम यहां से पूरी टोटल सिलाई ले लेंगे, यहां पर हमें लास्टिक के लिए, नहीं छोड़ना है, सामने की साइड में छोड़े हमने, इसको भी हम डबल सिलाई ले लेंगे, यह बैल्ट को हम इसको, इस तरह एक बार फोल्ड करके, और एक बार फोल्ड करेंगे, यहां तर, इस तरह, इस सिलाई लेंगे, इलास्टिक अभी हम बार में से भी डाल सकते हैं, इसके इंदर से डाल के, इस तरह, यह पूरी सिलाई हम ले लेंगे, अगर आपको यह वीडियो पसंद आये तो इसे लाइक कीजिए, शेर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, अब यह हमारे बीच वाली सिलाई, हम ले लेंगे, दोनों बॉटम के, इतनी रखना है था, हमारे हिसाब से में मार्जिन रख सकते, दाद यह तो फिटी रहती, यह दोनों बीच का सेंटर और रिसेंटर, आर भूल, आसाना, आसान तक हम इस किसी लए लेंगे, इस साइड में सेंटर में आगया हम, आइस किसी लेंगे, थोड़े सा राउंड शेर में लेंगे, थोड़ दो तिन टाके पक्के करेंगे आपर, फिर यह सिलाई, यह वाले बॉटम की हमने कहां तक सिलाई लिए, उतनी ही हमें, इसके उपर भी सिलाई यहाँ पर आई इसके बराबर यहाँ आता है, इसके पर भी हम डबल सिलाई ले सकते हैं, इसके पर भी हम डबल सिलाई ले सकते हैं, कर दोता हैं,